स्वागत है आपका next ias की इस खास पेशकश news and views में। Parliament के मानसून सेशन में Rajya Sabha में chief election commissioner and other election commissioners appointment, conditions of service and term of office bill 2023 पेश किया गया। यदि ये Bill कानून बनता है तो election commission में सीईसी यानी Chief Election Commissioner और दूसरे कमिश्नर्स के appointment की प्रोसेस नए सिरे से तय हो जाएगी। news and views में आज इसी टॉपिक पर बात करेंगे। Supreme Court ने पिछले दिनों सीईसी और Election Commissioners के functional independence से रिलेटेड कुछ petitions की हियरिंग के दौरान इनके appointment के लिए एक selection panel बनाया था, जिसमें Prime Minister, Leader of Opposition और Chief Justice of India शामिल थे। Supreme Court ने इस बारे में सरकार से जल्दी ही कानून बनाने को भी कहा था। Supreme Court ने यह भी मेंशन किया कि सीईसी का टेन्योर छह साल का हो सकता है, लेकिन 2004 से किसी भी सीईसी ने छह साल का अपना टेन्योर पूरा नहीं किया। पहले बात करते हैं इस Bill के खास प्रोविजंस की। फिलहाल सीईसी यानी Chief Election Commissioner और दूसरे Election Commissioners के appointment के लिए Election Commission Conditions of Services of Election Commissioners and Transaction of Business Act 1991 लागू है। नया Bill कानून बनने के बाद इसी को रिप्लेस करेगा। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 324 के मुताबिक election commission में एक Chief Election Commissioner और कुछ Election Commissioners होंगे। कमिश्नर्स की संख्या के बारे में प्रेसिडेंट डिसाइड करेंगे। इन सभी का appointment प्रेसिडेंट ही करता है। इस Bill में भी इसी सिस्टम को कंटिन्यू किया गया है, लेकिन इस नए Bill में सिलेक्शन कमेटी को चेंज कर दिया गया है। प्रपोज्ड सिलेक्शन कमेटी में चेयरपर्सन के तौर पर Prime Minister और मेंबर्स के तौर पर Leader of Opposition और एक कैबिनेट मिनिस्टर को रखा गया है। यानी इस पैनल में कुल तीन लोग होंगे। Chief Justice of India इस पैनल में नहीं होंगे। प्रपोज्ड Bill में एक सर्च कमेटी भी होगी जो पांच लोगों के नाम सिलेक्शन कमेटी को सुझाएगी। इस सर्च कमेटी को कैबिनेट सेक्रेटरी लीड करेंगे। सीईसी और Election Commissioners के लिए क्वालिफिकेशंस की बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट में सेक्रेटरी रैंक का कोई भी व्यक्ति इसके लिए एलिजिबल होगा जिसे इलेक्शन कराने का एक्सपीरियंस हो। सीईसी के रिमूवल और रेजिग्नेशन की बात करें तो इसका जिक्र आर्टिकल 324 में किया गया है, यानी इसके लिए वही प्रोसेस अपनाया जाएगा जो कि Supreme Court के जज के रिमूवल के लिए अपनाया जाता है। इसके लिए पहले Parliament के दोनों हाउसेज में एक ही सेशन में रिमूवल संबंधी मोशन पास किया जाएगा और फिर प्रेसिडेंट ऑर्डर इशू करेंगे। वहीं किसी Election Commissioner को सीईसी यानी मुख्य चुनाव आयुक्त की रिकमेंडेशन पर हटाया जा सकता है।
1991 के एक्ट के तहत कोई भी Election Commissioner प्रेसिडेंट को अपना रेजिग्नेशन दे सकता है। प्रपोज्ड बिल में भी इसी प्रोविज़न को रिटेन किया गया है। लेकिन इस नए बिल को लेकर कुछ चैलेंजेस भी हैं, तो इसके कुछ प्रोविजंस को लेकर क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। क्रिटिसिज्म का सबसे अहम पॉइंट ये है कि जिस तरह से सीईसी के सिलेक्शन के लिए पैनल बनाया गया है, कहा जा रहा है कि इस प्रोसेस से यदि सीईसी का appointment होगा तो वो सरकार का पपेट यानी कठपुतली जैसा होगा, सरकार के इशारों पर चलने वाला। ऐसी सिचुएशन में फुल मेजॉरिटी वाली सरकार अपोजिशन के विरोध को इग्नोर कर देगी, क्योंकि कैबिनेट मिनिस्टर किसी भी हालत में Prime Minister के अगेंस्ट नहीं जाएगा। पैनल से CJI को हटाया जाना भी इसी रूप में देखा जा रहा है। Supreme Court ने अपने एक हालिया जजमेंट में उस व्यवस्था को सबसे बेहतर बताया है जहां appointment कमेटी में CJI का कुछ न कुछ रोल जरूर होता है, लेकिन इस लिहाज से नया बिल कॉन्स्टिट्यूशन बेंच के इस जजमेंट के अगेंस्ट जा रहा है। Supreme Court का ये जजमेंट 1990 में दिनेश गोस्वामी कमेटी और 1975 में बनी जस्टिस तारकुंडे कमेटी की रिकमेंडेशंस के अकॉर्डिंग था। भारत में election commission एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और ये न सिर्फ इलेक्शन कंडक्ट कराता है बल्कि इसका एक क्वेजी जुडिशियल रोल भी है। Election commission देश भर में अलग-अलग चुनाव कराता है और इसमें लोगों की बढ़ चढ़कर भागीदारी होती है। ये भागीदारी तभी हो पाती है जब लोग इस बात से आश्वस्त होते हैं कि इलेक्शंस फ्री एंड फेयर हो रहे हैं। लेकिन यदि इलेक्शंस को लेकर लोगों में ज़रा भी संदेह होगा तो डेमोक्रेसी के प्रति लोगों के विश्वास में कमी आएगी, जो किसी भी लिहाज से ठीक नहीं होगा। ऐसे में ज़रूरी है कि Election commission का किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से कोई लिंक ना हो और ना ही वो किसी पार्टी के प्रति कोई नरमी दिखाए। पिछले कुछ सालों में तमाम ऐसी घटनाएं सामने आई हैं जिनके कारण Election commission की क्रेडिबिलिटी को लेकर सवाल उठे हैं। तो आज के इस एपिसोड में इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। आप अपने सुझाव भी हमें भेज सकते हैं।